नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे कच्चे aam ka murabba। तो aam ka murabba बनाना बिल्कुल आसान है। उसे हमें कच्चा आम लेना है, उसे अच्छी तरह से धो के साफ़ करके उसे अच्छी तरह छिलका उतार लेना है। और छिलका उतारने के बाद उसे हम कट कर देंगे। और कट करके जो भी साइज़ आपको चाहिए उस साइज़ में आप कट कर लेंगे, या तो पतला पतला स्लाइस कर लीजिए या क्यूब में कर लीजिए, वो आपकी मर्ज़ी। तो इस तरह से हम बीच के गुठली को निकाल लेंगे और इसके बाद इसे हम दो या तीन पीस में कट कर देंगे। तो कच्चे aam ka murabba अच्छा लगता है, या तो गुड़ में बनाइए या चीनी में बनाइए, दोनों का अपना अपना टेस्ट होता है। तो इस तरह से आप, मैं यहाँ गुड़ का बनाऊंगी। तो ये आधा केजी आम है, तो आधा केजी आम कटिंग कर लेंगे हम और इसे पानी में डाल लेंगे। तो इस तरह से हम आम के टुकड़ों को कट कर लेंगे। अब हम गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ाएंगे और दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। जब मेरा ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम दो से तीन सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और पंचफोरन डालेंगे, जिसमें होगा जीरा, मेथी, सौंफ और अजवाइन। तो इसे हम डाल देंगे और तेल में इसे फूटने देंगे ताकि हमारा जो तेल है उसमें इसका जो भी अरोमा है वो रच बस जाए, और तभी तो हमारा aam ka murabba इतना टेस्टी बनता है। तो इसे हम पकने देंगे और तीस सेकंड के बाद देखिए पक गया है। तो अब इसमें हम कटा हुआ जो आम है उसे डाल देंगे और इसे हम एक मिनट तक भूनेंगे इसी तेल में। एक मिनट हो जाएगा, फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी। तो एक चौथाई भाग हम हल्दी डालेंगे और इसमें हम डालेंगे नमक। तो ये नमक डाल के भी हम अब इसे हम मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसमें हम एक कप से ज़्यादा पानी डालेंगे, एक से डेढ़ कप, क्योंकि इसे हमें पकाना भी है और इसका ग्रेवी भी हल्का सा होना चाहिए। और एक कप गुड़ ले लेंगे हम। तो गुड़ होना चाहिए कलर लाल में ज़्यादा अच्छा होता है। और डाल करके इसे हम अच्छी तरह फिर ढक देंगे ताकि हमारा गुड़ भी मेल्ट हो जाए और आम भी पक जाए।
ये पाँच मिनट हो गया है। देखिए अब ये आम लगभग पक गया है। तो इस तरह से हम चेक कर लेंगे। दो तीन मिनट और हमें पकाना है। तो इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून डालेंगे इसमें मिर्चा तीखापन के लिए। और भुना हुआ जीरा है वो भी हम एक चम्मच डालेंगे। और इसे हम ज़रा चेक कर लेते कि अच्छी तरह से ये गला है या नहीं। तो इसे हम दबा करके देख लेंगे। ये देखिए मैश हो जा रहा है, यानी हमारा आम का मुरब्बा बन करके रेडी है। और ये अभी आपको इतना पतला दिख रहा है, पर ये गाढ़ा हो जाएगा जब ठंडा होगा तो। देखिए ठंडा होने के बाद कैसा हो गया है ये, कितना अच्छा, कितना टेम्पटिंग लग रहा है। इसे पूड़ी पराठे के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, कितना टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें,
सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।